Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम इस फ्लावर्स को स्टेप बाय स्टेप सीखने वाले हैं, तो पूरी वीडियो में बने रहें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन प्रेस कर लें। इस फ्लावर्स का Design मैं पहले ही बना लिया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इसे मैं दूसरे चैनल पर अपलोड कर रखी हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो चलिए इसमें हम टिकिया बनाना सीखेंगे। यहाँ से हमने ऊल को जोड़ना है, 3 चैन लेना है। 3 चैन लेकर इसमें से हमें 4 डबल Crochet बनाना है। चैन को काउंट करेंगे तो 5 होगा टोटल। 5 डबल Crochet यानी 5 डबल Crochet बनाना है। 5 फंदे बनाने के बाद हमें 5 चैन लेना है। 1 2 3 4 5, 5 चैन लेंगे और हमें नेक्स्ट वाले होल से, इस होल से हमें 5 डबल Crochet बनाना है। तो 5 फंदा बनाकर हमें पुनः 5 चैन लेने हैं। इसी तरह से टोटल हमारा 6 पंखुड़ी तैयार होगा। तो I hope आप इसे इतना कर लीजिएगा। अब हम इसका नेक्स्ट पार्ट देखेंगे। अब हमें टोटल हमने 6 पंखुड़ी बनाया है। अब हमने जो 3 चैन लिया था उसके ऊपर से यहाँ से इस चैन से हमें स्लिप स्टिच से बंद करना है, बंद कर देना है। और नेक्स्ट वाले चैन पर यहाँ से हमें सिंगल Crochet से बंद करना है। अब यहीं से 3 चैन लेना है। 3 चैन लेकर हमें नेक्स्ट वाले चैन से डबल Crochet बनाना है।
3 डबल Crochet बनाया, चैन को काउंट करेंगे तो 4 हुआ, तो 4 डबल Crochet और 4 इस गैप से हमें लेना है। 1 2 3 4, यानी 4 डबल Crochet इस गैप से बनाया और 4 पहले, टोटल 8 डबल Crochet हुआ। फिर से 5 चैन लेना है और यहाँ पर हमें फर्स्ट वाले डबल Crochet को स्किप कर देना है। यहाँ से सेकेंड वाले से डबल Crochet बनाना है, 4 डबल Crochet बना लेना है। फिर 4 गैप से 4 बनाए और 4 इस गैप से बनाना है। टोटल 8 डबल Crochet होगा। अब फिर से 5 चैन लेना है, सेम प्रोसेस में रिपीट करना है। एक चैन को हमें स्किप कर देना है और दूसरे वाले चैन से डबल Crochet बनाना है। 4 डबल Crochet बनाना है और 4 डबल Crochet नेक्स्ट गैप से बनाना है। तो इसी तरह से रिपीट करके पूरी रो कंप्लीट कर लेना है। तो इसे हमें कंप्लीट कर लेना है। फिर से हमें यहाँ पर जो हमने 3 चैन लिया था उसके ऊपर से स्लिप स्टिच से बंद कर देना है और नेक्स्ट वाले चैन पर डबल Crochet या सिंगल Crochet बनाना है और 3 चैन लेकर डबल Crochet बनाना है। तो प्रत्येक रो में हमें 1 1 यानी एक डबल Crochet को स्किप करके बनाना है और प्रत्येक गैप से हमें 4 डबल Crochet बनाना है।
इस बार हमारा टोटल 11 डबल Crochet हुआ। इसी तरह से हमें 6 राउंड बनाना है। टोटल 11 है। 6 राउंड बनाकर इसे कंप्लीट कर लेना है। प्रत्येक बार हमें 5-5 चैन ही लेना है। तो इसे इसी तरह से पूरा कर लेना है जैसे हमने इसमें बनाया है। देख सकते हैं टोटल हमारा 6 राउंड है और सभी राउंड में एक एक डबल Crochet गैप किया है और नेक्स्ट वाले चैन से 4-4 डबल Crochet बढ़ाया है। तो इसी तरह के वीडियो पाने के लिए चैनल से जुड़े रहें।